नमस्कार दोस्तों। किस, कौन कहता है कि अब वनडे क्रिकेट में वो मज़ा नहीं रहा? कौन कहता है कि वनडे क्रिकेट अब टी ट्वेंटी क्रिकेट के आने से ख़त्म हो गया? कल के मैच को देखिए आप, क्या कमाल का मैच हुआ है। मैं कहता हूँ, अब तक का सबसे बेस्ट वनडे मैच हुआ है ये। जब लोगों को लग रहा था कि अब मैच ख़त्म हो गया और लोग टीवी छोड़ के उठ रहे थे, तब ब्रेसवेल ने आके वो कमाल की 140 प्लस इनिंग जो खेली है, उसने पूरे मैच को बदल दिया। जिस हिसाब से उसने छक्के लगाए हैं, उसने किसी को नहीं छोड़ा। जिस आसानी से उसने छक्के लगाए हैं, वो देख के लगता है कि वो आगे चल के बहुत बड़ा बैट्समैन बनेगा। और जहाँ तक रही बात इस मैच की, थी इस मैच को अगर मैं ईमानदारी से कहूँ तो न्यूजीलैंड डिजर्व करता था ये मैच जीतने को। जिस हिसाब से ब्रेसवेल ने वन हैंडली बैट, बैटिंग की, एक अकेले उसने पूरी न्यूजीलैंड की नैया पार लगा दी थी। आखिरी ओवर में पाँच गेंद पे तेरह रन चाहिए थे, जो आसानी से बन जाते। सैंटनर ने भी बहुत बढ़िया साथ दिया ब्रेसवेल का। और आप सोचिए कि वो न्यूजीलैंड की एकमात्र साझेदारी थी पूरे मैच में, और उसने वो उस साझेदारी ने अकेले पूरे मैच को निकाल के लेके चला गया। अगर हम बात करें सैंटनर की, तो सैंटनर ने भी गजब की बल्लेबाजी की, वो गलत समय आउट हो गया। मेरा मानना है कि वो सिराज का अंतिम ओवर, इसमें उसने दो विकेट लिए, कमाल का ओवर था, उसने मैच को भारत की तरफ मोड़ दिया। सिराज की आखिरी ओवर ने मैच को भारत की तरफ मोड़ दिया, लेकिन फिर भी ब्रेसवेल ने वो जो छक्के लगाए हैं उनचास और पचास पचासवें ओवर की पहली गेंद पे, जब पचासवें ओवर की पहली गेंद पे छक्का लगा तो मुझे लगा कि मैच मैच तो गया, अब मैच ख़त्म हो गया। लेकिन फिर वह एक वाइट हो गई, उसके बाद जो वो लेग थर्ड मैन में मारने की कोशिश में वो आउट हो गया एलबीडब्ल्यू। लेकिन ब्रेसवेल ने कमाल की मैच पारी खेली और I think New Zealand deserve करता था यह मैच जीत, जीतने को। बात करें भारत की पारी में तो भारत की पारी में शुभमन गिल ने जो अकेले बैटिंग की है, आप जानिए तीन सौ उनचास रन में से 208 रन शुभमन गिल ने अकेले बनाए। दो और दूसरा जो सबसे हाईएस्ट स्कोर था भारत में वो था 34 रोहित शर्मा का। तो सोचिए कि कितना गैप है 208 और 34 के बीच में। शुभमन गिल ने तीन सौ उनचास रन में 208 अकेले बनाए और रिस्क फ्री क्रिकेट खेला, कोई इधर उधर का शॉट नहीं खेला। फिर भी उसने वो जो छक्के लगाए हैं आखिरी पाँच छः, जिसमें से उसने फार्गुसन को जो बॉलर एक सौ वन फोर्टी फाइव प्लस गेंद फेंक रहा था, उसको तीन छक्के उसने मारे एक ही ओवर में। तो आप समझ सकते हैं कि शुभमन गिल किस कैलिबर का बैट्समैन है। लेकिन अगर हम बात करें कि और बल्लेबाजों की, तो स्टार्ट तो दो तीन बल्लेबाजों को मिला, लेकिन उन्होंने वो बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। जैसे सूर्य कुमार यादव हो गए, रोहित शर्मा, और यहाँ तक कि हार्दिक पांड्या भी, ये दोनों को स्टार्ट मिला, लेकिन ये बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। और मुझे ऐसा लगता था कि बीच में भारत ने तीस चालीस रन कम बना दिए, जिस हिसाब से न्यूजीलैंड बैटिंग करने लगा, मुझे लगा कि तीस चालीस रन इसने कम बना दिए, लेकिन वो तो शुक्र है भगवान का कि भारत मैच जीत गया, नहीं तो ब्रेसवेल ने तो काम कर दिया था, काम ख़त्म कर दिया था इनका। अगर बात करें गेंदबाजी की तो शार्दुल ठाकुर शार्दुल ठाकुर ने शुरू के चार ओवर में उसने बारह या तेरह रन दिए थे। उसके बाद वो जो मार पड़ी है उसको, ब्रेसवेल ने जो ठुकाई की, उसके बाद बंदे ने दस छक्के मार दिए। और छक्के इतने आसानी से उसने मारे जैसे लग रहा हो सिंगल ले रहा हो, सबकी बखिया उधेड़ के रख दी उसने। लेकिन सिराज, मैं सिराज के बारे में कहना चाहूँगा कि बुमराह के अनुपस्थिति में सिराज ने बहुत ही बढ़िया बॉलिंग की है और ये आगे चल के और ही बेहतर होगा। और जिस हिसाब से आखिरी ओवर में उसने दो विकेट लिए, उसी ने मैच को भारत की तरफ मोड़ा। न्यूजीलैंड के फास्ट गेंदबाज ने बिल्कुल भी बढ़िया बॉलिंग नहीं की और साफ दिख रहा था कि आ, सऊदी और ट्रेंट बोल्ट के न रहने पर उनको कमी झलक रही है। और बल्लेबाजी में भी केन विलियमसन के न होने से वो पारी को जो एंकर करता था, वो उसकी उसकी कमी उनको भी खलने लगी है। और साफ लग रहा था कि न्यूजीलैंड टीम इन्हें मिस कर रही है। लेकिन बहरहाल भारत ने ये मैच जीत लिया और भारत अगर ये सीरीज़ तीन जीरो से जीत जाएगा तो भारत आईसीसी रैंकिंग में नंबर वन पहुंच जाएगा। देखिए, हम बात चाहे जो करें कि सिलेक्शन टीम पे सवाल उठाएं, सही टीम, सही लड़कों को मौका नहीं मिल रहा है, लेकिन अगर हम बात करें भारतीय टैलेंट की, भारत के पास जो टैलेंट का पूल है, उस अगर सही लड़कों को अगर ये मौका देते हैं तो पिछले एक महीने में भारत के दो युवाओं ने दोहरे शतक लगाए हैं वनडे क्रिकेट में। और ये आप भले भले ये कह सकते हैं कि बांग्लादेश हो कि गेंदबाजी कमज़ोर थी, जो ईशान किशन ने शतक दोहरे शतक मार दिए। यहाँ पे भी न्यूजीलैंड की गेंदबाजी हल्की ही दिखी, जो Subhman गिल ने शतक मार दिया, लेकिन वनडे क्रिकेट में 200 बनाना कोई आसान बात नहीं है। और भारत के दो युवाओं ने ये पिछले एक महीने में दो बार करके दिखाया है। अगर हम और और अगर पड़ोसी देश को पाकिस्तान को देख लो तो वहाँ पर सब अपने में उलझे पड़े मरे पड़े हैं। तो ये मेरे कहने का मतलब था कि अगर आप सही युवाओं को मौका देते हैं और उनके दो चार पारी पे फेल होने पे उनको बाहर नहीं फेंक देते, उनको पीछे से कॉन्फिडेंस मिलता है, तो वो बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन करते हैं, जिसका नतीजा आपके सामने है। अब जो दूसरा का ओडीआई खेला जाएगा, देखना है कि न्यूजीलैंड में किस तरह से वापसी करती है। मुझे लगता है कि गेंदबाजी में थोड़ी सी आ, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। और अगर कप्तानी की बात करें तो टॉम लाथम ने थोड़ी हल्की कप्तानी की। अब बात करो अगर आप ब्रेसवेल से कम ओवर कराएं तो थोड़ी सी कप्तानी में भी सुधार करना पड़ेगा टॉम लाथम को। और भारत में रोहित शर्मा को देखना पड़ेगा कि ज़्यादा दिन ऐसे नहीं चल सकता कि आप तीस, चौंतीस, चालीस, पैंतालीस बना के आउट हो, क्योंकि काफ़ी दिन हो गया रोहित शर्मा के बल्ले से बड़ी पारी नहीं आई और सभी का इंतज़ार है, सभी का इंतज़ार है। आज विराट कोहली जिस तरह से आउट हुए, मुझे लगता है कि अगर कोई भी बल्लेबाज होता वो ऐसी गेंद पड़ जाती, दो टप्पा पड़ने के बाद तेज़ी से अंदर की तरफ आई और बाउंस भी ज़्यादा था उसमें, तो मुझे लगता है कोई भी बल्लेबाज आउट हो जाता, उसमें कोई वो वाली बात नहीं थी। आज एक गजब का वाकया हुआ हार्दिक पांड्या को, को के आउट को लेकर। आ, मैं साफ बताता हूँ कि थर्ड अंपायर ने गलती की वहाँ पे, क्योंकि वो बोल्ड नहीं लग रहा था, गेंद स्टंप से टकराई नहीं थी ऐसा दिख रहा था, और स्टंप का बेल निकल गया, लाइट ऑन हो गई, पता नहीं वो कैसे हो गया। लेकिन मुझे लगता है कि जहाँ मुझे ऐसा लगता है कि हार्दिक पांड्या आउट नहीं थे। चलिए जो हो गया सो हो गया। आगे के मैच के लिए अगर भारतीय टीम को भी थोड़े से अपनी बल्लेबाजी में सुधार करनी पड़ेगी और भारत को एक देखना पड़ेगा कि शुरू के विकेट अगर वो गेंदबाजी में ले लेते हैं तो आखिरी के विकेट क्यों नहीं उनको मिल पाते। और यार्कर कोई फेंक ही नहीं रहा था, सब शॉर्ट लेंथ फेंक रहे थे, यार्कर पे गेंदबाज ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। और दूसरी बात यहाँ की गेंदबाजी में देखना पड़ेगा, क्योंकि श्रीलंका की सीरीज में भी देखा गया था कि ऊपर के बल्लेबाज आउट हो जाते थे, लेकिन नीचे नीचे के बल्लेबाज आके काफ़ी रन बनाते थे। चलिए पूरी उम्मीद है कि भारत अगले मैच में बढ़िया और बढ़िया प्रदर्शन करेगा और गेंदबाजी में सुधार देखने को मिलेगा। Thank you.